दोस्तो मेरे पास ऐसे बहुत से कमेंट्स आ चुके हैं यूटूब से लेके इंस्टागराम तक कि सर कैंडिड 3D क्रीम पर रिव्यू करिए सर कैंडिड 3D क्रीम को कब कब अपलाई किया आता है और किस किस प्रॉब्लम में ये काम आता है इसकी सारी जानकारी दे दीजिए तो दोस्तो आज मैंने इसी पर वीडियो बना दिया है आप लोग वीडियो देखते रहे हैं तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बैल आइकन को प्रेस करके नौडिफिकेशन बैल को जरूर करते हैं ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करू मेडिसिन से रेलेटेड तो वो आप तक नौडिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को सुरू करते हैं Candid 3D क्रीम एक कॉंबिनेशन क्रीम है जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से इसकिन से जुड़ी प्रॉब्लम को सॉल्फ करने के लिए इसे यूज किया आता है जैसे कि किसी की प्राइविट पार्ट पर दाने या फिर चेहरे पर दाने या फिर किसी को दाद, फंग इंटान इंटा ре– वह हम आगे इस वीडियो में जानेंगे और यह भी जानेंगे इसे लगाने का सही समय और सही तरीका और साथ-साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि नहीं इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए तो आप लोग बने रहे हैं वीडियो में चलिए मैं दिखाता हूँ पहले इसकी पैकिजिंग आप स्क्रीन पे देख रहे होगे Candid 3D Cream यह है एक 15 ग्राम की पैकिंग में आता है और इस 15 ग्राम की पैकिंग का जो प्राइज है वो है लगबग 63 रुपे यानि 63 रुपीज ओनली कमपनी से बनाती है इसमें होता है क्लोबिटसोल इसमें होता है इन दवाओं से मिलकर यह बना हुआ है चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि नहीं इसका इस्तेमाल नहीं करना चीए एक साल से कम उमर के बच्चों में यह अपलाई ना करें अगर आप अपलाई करना चाहते हैं तो पहले डॉक्टर की सला लें उसके बाद इस्तेमाल करें या फिर अगर डॉक्टर उन्हें रिक्मेंट करते हैं बच्चे को तो आप अपलाई कर सकते हैं दोस्तो वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि जो भी दवा हम यूज करना चाहते हैं उसके साइड इफेक्ट हमें मालूम होने चीए साथ-साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चीए और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिखके पूछ सकते हो दोस्तो हो सकता रिपलाई करने में देरी हो जाए लेकिन मैं जवाब देने की कोशिश जरूर करूँगा क्यूंकि आज कल मैं थोड़ा बीजी हूँ इसलिए मैं जवाब नहीं दे प दाने हैं और बहुत ज़्यदा खुजली होती है ऐसी कंडिशन में इसका इस्तिमाल चाहे वह फीमेल हो चाहे मेल हो वह दोनों कर सकती है लेकिन इसे एक्स्टरनली यूज़ करना होता है इंटरनली यूज़ नहीं करना है यानि कि आपको बाहरी तोचा पे ही लगाना ही प्रव्लम आपकी दूर हो जाएगी या फिर पीश़ी को दाद की अगर किसी को नॉर्मल या दाद हो रहा है तो उसे भी ठीक यूज़ कर देता है लोग GYM से एक वहां पे इस ऑफूरॉपन बहुत आराम देता है और मैं आपको बताना चाहूंगा किसी को एक्जीमा हो तो एकजीमा में भी ये बहुत फायदे मन्दे और सोराइसिस है किसी को तो सोराइसिस में भी ये बहुत इक फायदी माना जाता है तो अगर आपको इन दोनों में से कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इसमें भी यूज कर सकते हैं मैं आपको बताना चाहूंगा अगर किसी को स्किन से रिलेटेड प्रावलम है और उसमें बहुत ज्यादा खुजली होती है तो आपको करना यह है कि आपको LCJ टैबलेट लेना है LCJ की वीडियो अगर आपने नहीं देखिए तो यह वीडियो खतम होने के बाद वो वीडियो एंड इसकिन पाजाएगी आप देख सकते हैं तो आप वो जरूर इस्तेमाल करिए जब भी आपको इसमें इचिंग वगएरा ज्यादा महसूस होता हो और अगर आपको बहुत समय स से दाद है और पूरे बॉड़ी पे फैल रहा या फिर फंगल इंफेक्शन है जिसकी वजह से आप बहुत ज्यादा परेसान हो गयो तो ऐसी कंडिशन में आई टी में 200 mg कैप्सुल या फिर इट्रस इस 200 mg कैप्सुल आप यूज़ कर सकते हैं यह दोनों वीडियो आपको आ इसे यूज़ किया जाए तो उसे भी ठीक कर देता है इसकिन से जुड़ी प्रॉब्लम के लिए बहुत ही अच्छी क्रीम है और अब मैं आपको बताता हूं इसे यूज़ करने का सही समय और सही तरीका दोस्तों इस क्रीम का इस्तिमाल आपको दो टाइम करना होता है सुब अब मैं आपको बताता हूं इससे होने वाले साइड इफेक्ट दोस्तों जब आप इस क्रीम को लगाते हैं और जहां आपको प्रॉब्लम थी वहां पर और ज्यादा खुजलियों लगे तो समझ लीजिए आपको इस उट नहीं हो रहा है या फिर वहां पर दाने निकलने ल जरूर लें नजदिक की डॉक्टर की सला के बिना कोई भी दवा यूज ना करें आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी ऐसी मेडिसिन से रेलेटेड वीडियो के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें तो आज के लिए इतना ही कल फिर मिलूँगा एक नई वीड बज़र दीजिये गुड़ बाई